हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और पढ़ते रहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज फिर से एक नया पेपर, नया सब्जेक्ट Company Law. चूंकि इसका पहले से 3 वीडियो जा चुका है, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। आज इसका फोर्थ लेक्चर है। ये 25 क्वेश्चनों का ये सीरीज आज 100 क्वेश्चन हो जाएगा। तो इससे पहले मैं बता दूं कि जब भी इस वीडियो को आप देखिएगा तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीछे के 3 वीडियो का लिंक दिया गया होगा, पूरा प्लेलिस्ट का लिंक होगा। आप वहां से Company Law का सारा वीडियो का 3 लेक्चर दिया गया है, वो पूरा देख सकते हैं, ठीक है। और साथ में ही Instagram की आईडी दी गई है, उसका भी लिंक दिया गया होगा, वहां से आप फॉलो कर लीजिएगा। उससे बेनिफिट ये होगा कि इसकी पूरे स्क्रीन रिकॉर्डिंग अर्थात इसका फोटो खींचकर एक PDF type का मैंने उस पर अपलोड कर दिया है। आप वहां से उसको जूम करके अच्छे से नोट कर सकते हैं और यहाँ से भी लिख सकते हैं, जैसे आपको सुविधा हो। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगा कि जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और <clears throat> बगल में बेल आइकन बना होगा उसको प्रेस करके ऑल पर सेट कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंडों में अधिक से अधिक शेयर करें और साथ में एक लाइक भी करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं company law 76 number question. Company सचिव कंपनी का है, ध्यान दीजिए, कंपनी सचिव कंपनी का जो सेक्रेटरी होता है, कंपनी का एक महत्वपूर्ण पद होता है। प्रश्न पूछ रहा है कि कंपनी सचिव का है, कंपनी सचिव कंपनी का है, कंपनी का क्या है? पूछेगा कंपनी सचिव कंपनी का है क्या है? वो तो है तो अधिकारी, लेकिन है क्या, उसको क्या समझा जाता है? वो कंपनी का आंख, कान, नाक ये समझा जाता है। मतलब कान, आंख और हाथ। कान इसलिए है, ध्यान दीजिएगा, कान इसलिए है कि वो कंपनी में जितनी भी बातें होती हैं वो सब अपने कानों से सुनता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, सुनता है। आंख का मतलब होता है कि कंपनी में जो भी कार्य होते हैं वो अपनी आंखों से देखता है। और हाथ का मतलब होता है कि कंपनी में जो भी कार्य होता है उसके योग्य तो वो करता भी है, लेकिन एक चीज नहीं होता, वो मुंह से बोलता नहीं है। बोलने का मतलब नहीं है गूंगा नहीं है, वो बोलता नहीं है, इसलिए कि उसको बोलने का अधिकार नहीं दिया गया, ठीक ना। अब वो कहाँ अधिकार, वो सभाओं वगैरह में अधिकार, वो बस जो संचालक होते हैं या कंपनी होती है, शेयर होल्डर्स होते हैं, उनमें वो सहायता करने का कार्य करता है, उनके कार्यों का संचालन करता है।
तो इसलिए इसे कंपनी का आंख <clears throat> और कान और हाथ कहा गया। नेक्स्ट 77 नंबर क्वेश्चन की कंपनी सचिव की नियुक्ति की जाती है। कंपनी सेक्रेटरी की नियुक्ति कौन करता है? तो कंपनी का डायरेक्टर अर्थात संचालक मंडल के द्वारा की जाती है, अर्थात बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा की जाती है। 78 नंबर क्वेश्चन है कि कंपनी की सभा में सूक्ष्म पर हस्ताक्षर होने चाहिए। कंपनी की सभा में जो सूक्ष्म होता है उस पर हस्ताक्षर किसके होने चाहिए? तो दो लोगों का हस्ताक्षर होते हैं, उसका अध्यक्ष और कंपनी का सचिव। ठीक है। 79 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी सचिव एक अभिकर्ता है। कंपनी का जो सेक्रेटरी होता है एज ए एक एजेंट, लेकिन वो किसका एजेंट होता है? संचालक मंडल का, क्योंकि इसीलिए इसको कंपनी का कान, आंख और हाथ कहा गया। ठीक है। नेक्स्ट है 80 नंबर क्वेश्चन, कार्यवाही पुस्तिका का रखना आवश्यक है। कार्यवाही पुस्तिका जो होती है वो किस कंपनियों को रखना पड़ता है? कंपनी तो बहुत होती है, निजी कंपनी और सार्वजनिक कंपनी दोनों कंपनियों का रखना जरूरी होता है। 81 नंबर क्वेश्चन कहता है कि कंपनी सचिव का दायित्व क्या होता है, इसकी लायबिलिटीज क्या होती है? लायबिलिटीज होती है प्रसंविदात्मक, ठीक ना, प्रसंविदात्मक मतलब कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस और लीगल बेसिस दोनों ही होता है। और 82 नंबर का रहा है कंपनी सचिव कौन सी सभा बुला सकता है? तो कंपनी का जो सेक्रेटरी है केवल वो संचालक मंडल की सभा बुला सकता है, क्योंकि वो संचालक मंडल का ही सचिव होता है, इसलिए वो संचालक मंडल का सभा बुला सकता है। बाकी जितनी भी सभाएं कंपनी में होती है वो किसी को भी कंपनी सेक्रेटरी नहीं बुला सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है 83 नंबर कि कंपनी सचिव होता है, कंपनी का सेक्रेटरी क्या होता है? ये कंपनी का एक कर्मचारी, एक एम्प्लॉय होता है, कंपनी का एम्प्लॉय होता है जो कंपनी के हित में केवल सोचता है। 84 नंबर क्वेश्चन कहता है कि <clears throat> टर्कवार्ड, ये टो है टमाटर वाला टो, टर्कवार्ड पद का संबंध है किस चीज से संबंध है? आंतरिक प्रबंध के सिद्धांत से इसका संबंध है। क्योंकि टर्कवार्ड पद जो है ये एक वाद है, वो आंतरिक प्रबंध के सिद्धांत के संबंध से रिलेटेड किया गया। वही उसी पे एक क्वेश्चन और बनता है कि 85 नंबर आंतरिक प्रबंध का सिद्धांत किसको संरक्षण प्रदान करता है? आंतरिक जो प्रबंध का सिद्धांत है, internal management, principle of internal management जो है वह बाहरी व्यक्तियों को संरक्षण प्रदान करता है। ठीक है। 86 कह रहा है कि आंतरिक प्रबंध के सिद्धांत का उल्लेख कहाँ किया गया है? अर्थात आंतरिक प्रबंध का सिद्धांत का डिटेल अर्थात उल्लेख जिसके अंतर्गत कार्यों का संचालन किया जाता है किसके अंतर्गत किया गया है, कहाँ उल्लेख है? तो पार्षद अंतर नियम में, क्योंकि पार्षद सीमा नियम में होगा नहीं, पार्षद सीमा नियम में केवल 6 क्लाज होते हैं और बाकी जितने भी होते हैं सब पार्षद अंतर नियम में होते हैं। और 87 नंबर क्वेश्चन कहता है कि रचनात्मक सूचना सिद्धांत हितों की रक्षा करता है। रचनात्मक सूचना सिद्धांत है किसके हितों की रक्षा करता है? तो ये कंपनी के हितों की रक्षा करता है। वैसे आज आवाज भी ठीक है, थोड़ा तबीयत भी ठीक है, पढ़ाने में भी अच्छा लग रहा है, बहुत ठीक नहीं है लेकिन फिर भी ठीक है अन्य दिनों की अपेक्षा। तो इसी तरह कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए और थोड़ा वीडियो को अपने फ्रेंडों में भी शेयर करते रहिए। प्रयास करिए कि सभी पास हो जाए अच्छे नंबरों से, क्योंकि हो सकता है कि <clears throat> पिछले लास्ट ईयरों की तुलना में इस साल बेहतर रिजल्ट आप लोग का आए, बेहतर नंबर आए। ठीक है, तो ये नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। 88 नंबर क्वेश्चन, 88 नंबर का आ रहा है कि लाभांश की गणना की जाती है। बताइए लाभांश की गणना किस मूल्य पर की जाती है? तो लाभांश की गणना अंशों के प्रदत्त मूल्य, प्रदत्त मूल्य मतलब उसके अंकित मूल्य अर्थात फेस वैल्यू पर की जाती है। ठीक है, साधारण सभा में लाभांश की घोषणा के बाद भुगतान हो जाना चाहिए। जब कोई भी डिविडेंड होता है, लाभांश होता है और साधारण सभा में उसे घोषित कर दिया जाता है, मतलब अंशधारियों की जो मीटिंग होती है, वार्षिक मीटिंग, एनुअल मीटिंग होती है, उसमें जब घोषित कर दिया, डिक्लेयर कर दिया कि लाभांश देना है, तो कितने समय के अंदर लाभांश का भुगतान कर देना चाहिए? तो ये 42 दिन के अंदर कर देनी चाहिए। 91 नंबर क्वेश्चन का रहा है कि योग्यता अंश निर्धारित किए जाते हैं। नहीं, एक क्वेश्चन छूट गया। 90 नंबर क्वेश्चन, लाभांश तब देय होता है, कब देय होता है? जब संचालकों द्वारा संस्तुति हो, जो डायरेक्टर है उसको अप्रूव कर दे तथा अंशधारियों द्वारा अनुमोदित कर दे, शेयर होल्डर उसको अपनी मुहर लगा दे, तो लाभांश देय होता है। ठीक है, 91 नंबर का रहा है कि योग्यता अंश निर्धारित किए जाते हैं। किसके द्वारा निर्धारित किए जाते हैं? संचालकों के लिए निर्धारित किए जाते हैं। ठीक है, <clears throat> next question है 92 नंबर, प्रथम संचालक की नियुक्ति की जाती है। जो पहला डायरेक्टर है उसकी नियुक्ति कौन, किसके द्वारा की जाती है? तब प्रवर्तक अर्थात प्रमोटर के द्वारा की जाती है। 93 नंबर कहता है क्वेश्चन कि सार्वजनिक कंपनी में संचालकों की न्यूनतम संख्या कितनी होती है? तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी में संचालकों की न्यूनतम संख्या डायरेक्टर कितने होते हैं बताइए? संचालक अलग होते हैं और मेंबर अलग होते हैं। संचालकों की न्यूनतम संख्या 3 होती है। वही एक सार्वजनिक कंपनी में ध्यान दीजिएगा, एक कमेंट भी मेरा आया था, फिर मैं कंपनी ला का काफी पीछे का हमको लग रहा 32-33 लेक्चर में बनाया हूँ, वीडियो बनाया हूँ, देख लीजिएगा चैनल के प्लेलिस्ट में। उसमें एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर आप बताए हैं कि क्या नाम है, संचालकों की न्यूनतम संख्या 3 होती है। तो संचालक जो डायरेक्टर होते हैं वो अलग होते हैं, सदस्य अलग होते हैं, मेंबर अलग होते हैं। तो मेंबर के लिए मिनिमम 7 सदस्य होना चाहिए और डायरेक्टर के लिए पब्लिक लिमिटेड कंपनी में 3 होनी चाहिए। वही नहीं, एक निजी कंपनी में संचालकों की संख्या कितनी होनी चाहिए? कितना? निजी कंपनी में प्राइवेट कंपनी 2 होनी चाहिए, ठीक है। और सदस्य यदि पूछ रहा है तो वहां पे भी सदस्यों की संख्या मिनिमम 2 होनी चाहिए। 95 नंबर का आ रहा है क्वेश्चन कि एक व्यक्ति एक समय में कितने कंपनियों का संचालक हो सकता है। तो बता दें कि एक व्यक्ति एक समय में मैक्सिमम 20 कंपनियों का संचालक हो सकता है, इससे अधिक का नहीं। 96 नंबर का आ रहा है कि कंपनी में संचालक मंडल का चुनाव कौन करता है? कंपनी में संचालक मंडल का चुनाव कौन करता है? वही करता है जो कंपनी का मालिक होता है। मालिक कौन होता है? समता अंशधारी मालिक होता है। अगला कह रहा है 97 नंबर के एक पूर्णकालिक कंपनी संचालक को अधिकतम पारिश्रमिक लाभ का कितना परसेंट है? यदि एक पूर्णकालिक कोई डायरेक्टर है, फुल टाइम डायरेक्टर है, तो उसको जो पारिश्रमिक दिया जाता है वो लाभों का कितना परसेंट दिया जाता है? तो 5% दिया जाता है, याद रखिएगा। 98 नंबर का रहा है एक कंपनी के अंश किसके द्वारा आवंटित किए जाता है? किसी भी कंपनी के जो शेयर है उसका अलॉटमेंट कौन करता है? तो डायरेक्टर करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा की जाती है, संचालक मंडल के द्वारा की जाती है। 99 का आता है क्वेश्चन कि संचालकों को संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? संचालक एक आदमी होता है और सभी संचालक कंपनी के मिला दिया जाएगा तो वो संचालक मंडल कहा जाता है। जैसे व्यक्ति, व्यक्तियों, व्यक्ति माने एक, व्यक्तियों माने बहुत सारे, ठीक है। उसी तरह से संचालक मंडल के द्वारा उसे संयुक्त रूप से संचालक मंडल कहा जाता है। और लास्ट 100 क्वेश्चन कह रहा है उच्च स्तरीय प्रबंध होता है, टॉप लेवल मैनेजमेंट कौन होता है? तो top level management board of directors होता है, संचालक मंडल, उसका मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, प्रबंध संचालक, और उसका अध्यक्ष जो होता है चेयरमैन, वो टॉप लेवल मैनेजमेंट कहलाता है। इस तरह ये 25 क्वेश्चनों का सीरीज क्वेश्चंस कैसा लगा लाइक और कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।